नमस्कार नियूस्टेन एप्टर के उत्राखंट बुलिटिन में आप सभी का स्वागत है इस खास बुलिटिन में हम आपको खबरों के साथ साथ हर रोज उत्राखंट की एक जानीमानी हस्ती के बारे में जानकारी देंगे तो चलिए बुलिटिन की शुरुआत करते हैं हेडलाइन से केंशेंड में विकासकारियों के लिए मिले 350 करोड स्वास सेवाओं से लेकर हैली पैट के लिए सियम त्रिवेंद ने की बड़ी घोशना माशी वरातरी के लिए हरिद्वार कुम प्रशासन ने कसी कमार गंगा इसनान के वक्त शर्दालों को नहीं होगी कोई दिक्कत उत्रखंड में 11 महीने बाद शुरू हुआ जनरल ट्रेनों का संचालन अब सफर के लिए यात्रियों को नहीं देना होगा जादा किराया सस्ते डेटा और फोन के बाद सस्ते लैप्टॉप मार्केट पे उतारेगा जीओ यूजर्स को मिलेंगे कई नई फीचर्स उत्रखंड लेका सेवा आयोग ने 19 पदों पर निकाली भरती 25 मार्स तक करें ऑनलाइन आवेदन अब समाचार विस्तार से बुख्यमंद्री त्रवेंसिक रावत ने गैनशेंड में विकासकारियों के लिए साड़े तीन सो करोड की धनराशी दी है इसके लिए सरकार ने पूरा खाका तयार कर लिया है इसमें चकोटिया हवाई अड़े के लिए 20 करोड सचीवाले के लिए 15 करोड विदानसभा भवन के लिए 19 करोड गैनशेंड पेजल योजना के लिए 106 करोड CSC हास्पिटल अपग्रेडेशन के लिए साड़े 11 करोड परीवान सेवाएं दुरुस करने के लिए 5 करोड और स्किल डेवलोप्मेंट के लिए 1 करोड एवं कई कारियों के लिए धनराशी सुर्कित की है CM त्रिमेंट की माने तो भराडी सेंड में बनने वाले हेलिपेट पर एक साथ 3 MI हेलिकॉप्टर उतर सकेंगे हमने प्रियास किया है कि उत्राखंड जो विक्सित राज्य की हमारी परिकल्पना है उसकी निव को हम मजबूत करें और उसी दिष्टी से अपने राज्य के उपलब्ध संसादनों के आधार पर और जो हमारे पास प्लान का जो भी पैसा हमारे पास है हमने उसका उप्योग करने का प्रियास किया है और कल्पना यही है और जो हमारा फोकस है वो चार विशों पर है स्वस्त उत्राखंड, सुगम उत्राखंड, सौलमी उत्राखंड और स्वरक्षित उत्राखंड खबर हरिद्वार महा कुम की हरिद्वार में महा कुम की शुरुवात हो गई है कुम को सफर बनाने के लिए मेला प्रचाशन हर मुम्किन प्रयास कर रहा है वहीं 11 मार्च को माशिवरात्री के महतफूर इसनान के लिए भी कुम प्रचाशन ने कमर कसली है अपर मेला अधिकारी डॉक्टर ललित नराइन मिशन ने अधिकारियों को इस दिन सभी विवस्ताओं को पूरी तरह दुरुस्त रखने के निर्देश दिये हैं उनकी माने तो घाटों में इस नान के वक्त शरधालों को लाइटिंग या किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं होगी इसके लिए 29 पोल पर लाइटिंग की विवस्ताओं की जा रही है अपमेल अदिकारी ने सभी कारियों को 7 मार्स तक पूरा करने के भी निर्देश दिये खबर उत्राखंट से जनर्टेनों के संचालन की कुरोना मामारी में लॉकडाउन के चलते पैसेंजर ट्रेनों का संचालन पूरी तरह बन था वही 11 माईने बाद पैसेंजर ट्रेने दोबारा पट्रियों पर लॉट आई है रुद्रपुर रेलवे स्टेशन पर काड़ोदाम से मुरादाबाद के भी चलने वाली दो पैसेंजर ट्रेने शुरू कर दी गई है पुर्बोता रेलवे जतनगर के जनसनपर अधिकारी राजिंदर सिंग के मुताबिद अब तक जनरल कोश के लिए भी यात्रियों को रिजरुवेशन करना पड़ रहा था वही अब पैसेंजर ट्रेनों का संचालन शुरू होने के बाद यात्रियों को रिजरुवेशन की जरुरत नहीं पड़ेगी जनरल कोश के लिए यात्री टिकट लेकर सीधे ट्रेनों में सफर कर सकेंगे दोस्तों New Student Network आपको हमेशा अपडेट करता रहता है इसलिए आप वीडियो को देखने के साथ एक लाइक जरूर कर दें जिससे हम आपको आपकी तरक्की से जुड़ी हर एक जानकारी आप तक पहुचाते रहें कबर जियो के सस्ते लेक्टॉप की सस्ते डेटा और फोन के बाद अप रिलाइंस की जियो कंपनी एक लो कॉस्ट लेक्टॉप पर काम कर रही है रिपोर्ट के मुताबिक इसे जियो बुक नाम से मार्केट में उतारा जाएगा यो जियो ओएस पर काम करेगा और 4G LTE को सपोर्ट करेगा LTE में तमाम जियो एप आपको पहले से ही इस्टॉल्ड मिलेंगे खबर उत्रकंट सचीवाले में भरती की उत्रकंट सचीवाले और उत्रकंट लेखा सेवा आयोग में 19 पदोबर भरती निकली है ये भरती समिक्षय अदिकारी लेखाकार के पत पर की जानी है इच्छु कुमिद्वार इस नौकरी के लिए ओनलाइन आवेदन भी कर सकते हैं आवेदन की अंतिन्तिती 25 मार्स रखी गई है वही आवेदन प्रतुया 6 मार्स से शुरू होगी इन पदों में नौकरी के लिए आवेदन के पास बी कौण की दॉगरी होना अनिवारी है अवेदन शुल्ग सभी कैटिग्री के लिए अलग जखा गया है अब ही आविदन के लिए आप आपकी स्क्रीन और डिस्रॉप्शिन बॉक्स में दिये गए आविदन लिंक पर क्लिक कर सकते हैं उतरकंड शक्षियत में आज हम आपको बताने जा रहा हैं सुरेंदर सिंग पमार के बारे में बिगेडियर सुरिंदर सिंग पवार भारती सेना में एक तोखाने अधिकारी के रूप में कारी किया उनका जन्म 19 अक्तोबर 1919 को उत्राखंट के दहरादून में हुआ सुरिंदर पवार ने भारती सेनकादमी से पढ़ाई पूरी की उन्हें 3 माई 1942 को इंडियन आर्टिलेटरी के रॉयल रेजिमेंट में दूसरे लेटिनेंट के रूप में नियुक किया गया उन्होंने द्युक्तिय विश्य युद्ध के दोरान और 1947 के भारत पाकिस्तान युद्ध में एम भूमिकानी भाई 1959 में उन्होंने मैंचेस्टर गनरी स्टाफ कोर्स में प्रवेश किया 1973 में वह ब्रिगेडर के रूप में सेवा निवृत हुए वह अखिल भारतिये गोर्खा पूर सैनी कलियान संग के अध्यक्ष भी रहे 29 अप्रेल 2002 को उनकी वृत्पी हो दोस्तो हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा अगर आप इसको यूटूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर आप फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक करिए और हमारे पेज को फॉलू करें नमस्कार